फिल्म मेकर जैमी दी ग्रांट ने 2012 में एक वीडियो जारी किया जिसमें उन्होंने बताया कि दो सप्ता पहले वे पुरानी किताबों की दुकान में गए थे वो दुकान में किताबे देख रहे थे इस दुरान उनकी पत्नी ने एक किताब हाथ में ली जिसका नाम था The Cap Scott Story किताब के पेज पल्टे तो एक फोटो दिखाई थी फोटो में एक ग्रुप था जिनमें एक व्यक्ति कुछ अलग दिखाई दे रहा था उसके बाल बिगड़े हुए थे टिशर्ट पहन रखी थी बैठने का स्टाइल अलग ही दिख रहा था जिसके चलते उसे वीडियो में टाइम ट्रेवलर पताया गया दोस्तो इस वीडियो का सच जानने के लिए एक बार फिर से मैंने पड़ताल शुरू की इस फोटो से जुड़े हर तथ्य को बारी की से खंगाला सबसे पहले ये जानने की कोशिश में लगा कि कहीं फोटोशोप में किसी तरह की एडिटिंग तो नहीं की गई लेकिन दिकैप इस कोट स्टोरी बुक के बारे में जानकारी ली तो पता चला कि इंटरनेट पर ये किताब बेची जा रही है जिसमें ये फोटो मौझूद है उसके बाद फोटो से रिलेटेड सेकडो आर्टिकल पढ़े तो सामने आया कि इस व्यक्ती को समय यात्री मानने का सबसे बड़ा कारण है कि इसके कपड़े अन्य लोगों से अलग दिखाई दे रहे हैं व्यक्ती ने टिशर्ट पहन रखी है अब सवाल ये था कि क्या 1917 में टिशर्ट पहनी चाती थी पड़ताल करने पर मुझे कोपर अंडर्वियर कंपनी के बारे में पता चला जिसने वर्ष 1904 में टिशर्ट को बाजार में उतारा था और उसका विज्यापन भी जारी किया था इसके साथ ही 1904 के समय में पहनी जा रही टिशर्ट कतित तोर पर समय यात्री बताय जा रहे व्यक्ति की टिशर्ट से मिलती है इसके नजदीक बेठे व्यक्ति ने भी टिशर्ट ही पहन रखी है हो सकता है इसने भी हेट लगा रखी हो जो उस समय उतारी गई हो जब ये फोटो ली गई थी हेट हटाने की वज़े से व्यक्ति के बाल बिगडे नजर आ रहे हैं इसके अलावा इस व्यक्ति में ऐसा कुछ भी नहीं है जिसके चलते इसी समय यात्री कहा जाए देखकर साफ हो जाता है कि व्यक्ति कोई समय यात्री नहीं है बलकि इसी ग्रूप का कोई सदश्य है टाइम ट्रेवल के अगले पार्ट में हम परताल करेंगे एक ऐसी वाइरल फोटो की